सटेत्रों का हिस्सा हो सकता है ये ये सब बातें गले की नीचे नहीं उतर रही है विपक्ष भुखलाया हुआ है पूरी दाकत से चुनाव लड़ा रहे हैं सोचना भी हास्यास्पद ही होगा नेकि मैं व्यक्तिकत किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूँ बरेली मंडल में भाजपाने लोकसवा टिकट बदले जाने के प्रियोग तो बदायों पीली बीत में भी किये हैं मगर बरेली जैसे साइड एफेक्ट कहीं और नजर नहीं आ रहे बरेली में चुपके चुपके पार्टी के अंदर से ही अपने उमीद बार छत्रपाल गंगवार के प्रत आसायों की मुहिम चलाए जाने की खबने सामने आ रही हैं सोसल मीडिया पर खोले आम सरे आम भाजपा प्रत्यासी के खिलाब नेगेटिब प्रचार किया जा रहा है भाजपा सूत्रों का कहना है कि लोकस्वा प्रत्यासी छत्रपाल गंगवार के खिलाब खराब बात है फैलाने वाले कुछ ऐसे मौरे हैं जो खास चेहरों के खास माने जाते हैं और ऐसे खास मौकों पर पहले भी कटपुतली वाला खेल खेलते रहे हैं सोचल मीडिया पर फैलाई जा रही नेगेटिविटी का असर किसी तरह बरेली में भाजपा के चुनाब आवियान पर न पड़े इसके लिए प्रत्यासी छत्रपाल गंगवार के साथ पूरा पार्टी संग्टन पर दूसरे जिम्मेदार चेहरे खुल कर सामने आ रहे हैं और मीडिया के सामने अपनी तरह से सच भी सामने ला रहे हैं अपवाओं को लेकर बिरोधी पार्टियों पर हामला भी बोल रहे हैं पार्टी केंप में इस बात की भी चर्चा हो रही है कि चुपके चुपके असायोग अंदोलन को हवा देने वालों का रोजनामचा भी तयार किया जा रहा है और यही रोजनामचा चुनाबबाद हिसाब के ताम में काम आने वाला है चुनाबी ट्रेक रिकॉर्ड देखा जाए तो भाजपा ऐसी पार्टी नजर आती है जो अपने पत्ते बहुत ठोक बजा कर चलती है और जल्दी अपने फैसली भी नहीं बदलती है जेट में भाजपा की ओर से गोशित उमीदवारों पर नजर दोड़ाएं तो अफबाद को छोड़ कर टिकट के एलान के बाद टिकट बदले जाने की खबर हैं अभी तक पार्टी से एकका दुक्का ही सामने आई हैं यूपी भी बात करें तो राज़ी में मुक्ची समाजवादी पार्टी परस्चिमी यूपी में ही कई टिकट पे करने के बाद भी बदल चुकी है लेकिन भाजपा के साथ ऐसा दूर दूर तक नहीं देखा जा रहा यह सब जानते हुए भी बरेली में भाजपा प्रत्यासी चत्रपाल गंगवार के टिकट सरिंडर करने और बरेली टिकट पर पार्टी में पुनरविचार होने की अफवाएं सियासी हलकों में तेजी से फैलाई जा रही हैं इस तरह की बातों को अफवा इसलिए भी कहना ठीक होगा क्योंकि पार्टी संगटन के साथ खुद बरेली से बाजपा प्रत्यासी चत्रपाल गंगवार भी मीडिया से लगातार जूट मूट की बातों को दुस्परचार बताकर उनका खंडन कर रहे हैं इसके बाद भी अपमाए फैलाने बाले अपना काम केजी से करने में जोटे हैं मेर चुनाम में टिकट का दावा ठोंकने वाली बरेली की एक महला बाजपा नेता के सोटल मीडिया एकाउन से बाजपा उमीदवार चत्रपाल गंगवार के बारे में जो कुछ लिखाये गया उससे पूरा संग्टन सकते मा गया है बाजपा सूत्रों का कहना है कि ऐसी एक महला ने बरेली बाजपा महानगर अध्यक्स पर योबा नेता अधिर सक्षेना की ताजपोटी के समय भी लखनव तक तूपान उठाने की कोटिट की ती मगर हुआ कुछ नहीं मेर चुनाप के समय भी ऐसी अंदर खाने कुछ बाजपा नेताओं ने डॉक्टर उमेच गौतम के खिलाप असायोग की मुण चलाई थी मगर डॉक्टर गौतम के रिकार्ज बोटों से जीतने पर असायोग बाजओं को मुखी खानी पड़ी थी असायोग की बैसी गतिविदियां अब लोगस्वा चुनाप में भाजपा उमीदवार शत्रपाल गंदवार के खिलाप भी चलाई जा रही है तो फिर यह सवाल उट रहा है कि इस बार चुपके चुपके खेले जा रहे बिरोध के खेल में कौन मौरा हैं और कौन मौरों के पीछे का चेहरा हाला के बरेली में भाजपा के चुनापी रनीती कार पूरे संक्षन के साथ मिलकर अपना चुनापी होमपर्क बेहत मजबूत बता रहे हैं और लो टेंजन की मुद्रा में दिखाई दे रहे हैं सुमार को बरेली बाजपा संक्षन की ओर से आयज़ित प्रेस कॉंपरेंस में लोकस्वा उमीद्वार चत्रपाल गंगवार के साथ बनमंत्री डॉक्टर आउर कुमार, मेर डॉक्टर उमेश गोतम, महानगर अध्या चदीर स्ट्रेक्षन असायद प्रमुख नेता सामने आप भी देखिए, चुनाम में पार्टी के अंदर अत्रायों की कतित खवरों को लेकर क्या बोले लोकस्वा प्रत्यासी छत्रपाल गंगवार और मेर डॉक्टर उमेश गोतम मैं चत्रपाल सिंग 25 लोकसवा बरेली का भारती जंता पार्टी का अध्यकरत प्रत्यासी हूँ और हमारे देश के लोकप्रिये नेता मानवर नरेद्र मोदी जी और उत्तरप्रदेश के लोकप्रिये मुक्मंत्री मानवर योगी जी ने विकास की इतनी जवर्दस योजनाएं देश का प्रदेश का इतना जवर्दस विकास आम जन्मानस की पीच में पहुची योजनाएं उससे विपक्ष भुखलाया हुआ है बरेली बहुत बड़े अंतर के साथ एक इतिहास रचेगी ये सब बाते विपक्षी समाजबादी पार्टी के गले की नीचे नहीं उतर रही है और उन्होंने बदनाम करने की दुर्ष्टी से बहुत तरीके के बंड़े अपनाये हैं सडे अंतर रचे हैं उस सडे अंतरों का हिस्सा हो सकता है अखिए है यह मैंने कोई सब्सक्राइब सब्सक्रारा के बाखें चल लए है और उनके मार दर्शन में पूरी बरेली जिले की और यहां का पूरा संग्ठन लगा हुआ है बूतिस्तर से लेकर अबारे जितने जनपरदिनी हैं पार्टी संग्ठन का नेटवर्क है और अबारे मानवर मेर साहब हैं इस सारे लोग मैं संतोजी के पार्टी के लि और उनके बारदर्शन में चुनाव का प्रिवंदन चला है ये सब बातें सब जो कुछ भी उड़ाई जा रहे हैं ये समाजबादी पार्टी का सड्य अंत्र है हमारी कल पार्टी की यहां मीटिंग हुई मेर साहब ने आयुजित की सभी माननिये सभी माननिये सवासद यहा है अभी जिले की जिले की अभी यहां चुनाव संचालन समती की मीटिंग थी उसमें भी वो रहे हैं मैं यद्द भी थोड़ी देर के लिए रहा मेरा मेरा कारिकरम था से मीरगज विधान समय में चला गया था उनकी पूरी उपस्तिती और सब जगए उनका जाना आना हो रह है उनका मारदर्शन हमारे कारिकरताओं को सबको मिल ला है देखिए यह कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी की सोची समझी रणीती है कि किस तरह से तुष्परचार प्वेलाया जाए पर आपको यहां भी दिखाई दे रहा होगा सभी लोगों के सोसल मीडिया के माध्य इशा बैठी है यहां सभी लोग पूरी ताकत के साथ भारतिय जनता पार्टी के प्रतियासी आधर्णीय स्री छतरपाल गंगवार जी को पूरी ताकत से चुनाव लड़ा रहे हैं संगठन हमारा बूत इस्तर तक पन्ना परमुक्त सारी तैयारी के साथ नियमेत रूप से पैठक हो रही है सब जगे जन संपर किया जा रहा है तो यह सोचना भी कि कोई जन परतनी दी यह चुनाव में नहीं लगाए मेरी क्याल चे सोचना भी हास्यास पादी होगा पूरी ताकत से भारतिय जनता पार्टी लाखों वोटों से जीतने जा रही है तो किस भावनाओं में क्या लिखा गया मुझे नहीं पता क्योंकि हर तरह के लोग बाते कर रहे हैं लेकिन पूरी भारतिय जनता पार्टी एक तरह से एक जुट है और पूरे ताकत से चुनाव लड़ाएगी कहीं कोई शंसे नहीं